दोस्तों, जिस दिन फैल्कन एंड विंटर सोल्जर की टीवी सीरीज एंड हुई थी, उसके जस्ट कुछ दिन बाद ही यहाँ पे captain america 4 अनाउंस हो गई थी। लेकिन यहाँ पे एक और खबर आई थी कि steve rogers की भी कैप्टन अमेरिका आएगी, लेकिन ये captain america 4 से बिल्कुल अलग होगी और यहाँ पे क्रिस इवंस का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। यानी कि दोस्तों, marvel स्टूडियोज क्रिस इवंस की कैप्टन अमेरिका के साथ कुछ अलग करने वाला है। अब यहाँ पे स्टूडियो के पास दो ऑप्शन है, दो टाइप की स्टोरी है, तो आज हम लोग समझने वाले हैं। तो दोस्तों, कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि आपकी फेवरेट कैप्टन अमेरिका कौन सी थी, 1, 2 की 3। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों, हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे कि कैप्टन अमेरिका की छह एपिसोड की टीवी सीरीज बनाई जाए, जहाँ पे वो अलग-अलग infinity stones कैसे वापस करते हैं, उनके बीच उनको क्या प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, ये सब दिखाया जाए। अब यहाँ पे दोस्तों ये टीवी सीरीज़ देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि यहाँ पे तो जैसे steve rogers ओल्ड होके आ गए थे, उन्होंने फैल्कन को तो ये बता दिया था कि उन्होंने infinity stones वापस किया, फिर पैगी कार्टर के साथ रुकने का फैसला किया, लेकिन उसके बाद क्या वो स्टोन वापस करने में उन्हें क्या परेशानी का सामना करना पड़ा, ये सब उन्होंने कभी डिटेल में नहीं बताया। और हम लोग को लगा कि चलो कोई बात नहीं, जब फैल्कन की टीवी सीरीज़ आएगी तो हम लोग को उनका हिंट देखने को मिलेगा, उनसे रिलेटेड कुछ और राज जानने को मिलेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो अब स्टूडियो के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जिसकी वजह से वो ये सब काम कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कुछ infinity stones की, तो वापस करना काफ़ी आसान होगा, जैसे कि पावर स्टोन, लेकिन कुछ स्टोन वापस करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, जैसे कि रियलिटी स्टोन। और यहाँ एंड गेम के बाद ऑडियंस के माइंड में बहुत से क्वेश्चन आए थे जो कि लोगों को परेशान कर रहे थे, जैसे कि अब यहाँ पे जो स्पेस स्टोन है वो तो टेसरैक्ट के फॉर्म में है नहीं, तो ये सब कैप्टन अमेरिका कैसे चेंज करते थे? क्या उनके पास कोई टोनी स्टार्क की टेक्नोलॉजी थी जिसकी वजह से वो चीज़ों को रिवर्ट कर सकते थे, या फिर उन्होंने टाइम स्टोन के यूज़ स्पेस स्टोन के ऊपर किया ताकि वो टेसरैक्ट के रूप में आ जाए? ऐसे बहुत से क्वेश्चन है ऑडियंस जानना चाहती है, जिसकी वजह से ये टीवी सीरीज हम लोग को देखने को मिल सकती है। यहाँ पे ये भी ऑडियंस जानना चाह रही थी कि जब कैप्टन अमेरिका सोल स्टोन वापस किए थे तो ब्लैक विडो वापस आती थी कि नहीं, और उनका क्या रिएक्शन था रेड स्कल को देख के, और यहाँ पे रेड स्कल क्या बताता है कैप्टन अमेरिका को, और यहाँ पे जब कैप्टन अमेरिका टाइम स्टोन वापस करने गए थे तो क्या वो एंशिएंट वन से बात किए थे और एंशिएंट वन ने उन्हें सलाह दी थी कि वापस पैगी कार्टर के साथ जाकर रहो क्योंकि एक टाइम लूप बन जाएगा जिससे एवेंजर्स एंड गेम के इवेंट्स हो पाएंगे। यही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आगे कैप्टन अमेरिका ईथर यानी कि रियलिटी स्टोन वापस करने गए थे तो उनकी मुलाकात थॉर से हुई थी और उन्होंने थॉर को कुछ रिवील किया कि नहीं किया, क्योंकि दोस्तों टाइमलाइन को ठीक करने के लिए ये सब करना ज़रूरी था। लेकिन दोस्तों ऑडियंस वो टाइमलाइन भी देखना चाहती है जब कैप्टन अमेरिका माइंड स्टोन वापस करने गए थे, क्योंकि उस टाइमलाइन में तो ऑलरेडी दिक्कत आ गई है। यानी एवेंजर्स जब अपना मिशन कर रहे थे तो उस टाइमलाइन से तीन infinity stones लाने की प्लानिंग कर रहे थे, जो कि थे टाइम स्टोन, जो कि था एंशिएंट वन के पास, उसके बाद टेसरैक्ट जो कि वो लोग नहीं हासिल कर पाए क्योंकि लोकी लेके चला गया, जिसकी वजह से आज हम लोग को लोकी की टीवी सीरीज देखने को मिल रही है, और दूसरा माइंड स्टोन। अब यहाँ पे ये सब जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर हम लोग माइंड स्टोन की बात करें तो, तो लोकी की छड़ी में था, लेकिन यहाँ पे टोनी स्टार्क जब अपना इन्फिनिटी गॉन्टलेट बनाया था तो सारे स्टोन को अपने मुताबिक अलग-अलग कर दिया था, जिसकी वजह से ये देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा कि कैप्टन अमेरिका को क्या दिक्कतें आई उस स्टोन को उसी चीज़ में करने की जिस चीज़ में वो पहले से थे। इन सब के अलावा दोस्तों अगर हम लोग दूसरे ऑप्शन की बात करें जो marvel स्टूडियोज़ के पास है, जिसपे वो कैप्टन अमेरिका की मूवी बना सकते हैं, वो है कैप्टन अमेरिका की लाइफ पैगी कार्टर के साथ। दोस्तों वो टाइमलाइन काफ़ी लंबी हो जाती है और इतने वक्त तक कैप्टन steve rogers कर क्या रहे थे, और यहाँ पे उन्होंने ज़रा सा भी हरकत नहीं की क्योंकि टाइमलाइन में डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाती या फिर उनकी कुछ और एक्टिविटी की इन्वॉल्वमेंट थी जिसकी वजह से आगे की टाइमलाइन बनती है। जैसे कि अगर यहाँ पे कैप्टन अमेरिका ने पैगी कार्टर के साथ शादी कर ली है तो अगर उनके बच्चे थे तो हम लोग को फैल्कन में क्यों नहीं दिखा दिए, और यहाँ पे अभी तक यहाँ पे marvel स्टूडियोज़ कैप्टन अमेरिका के बारे में ऑडियंस को खुल के क्यों नहीं बता रहा, क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं वो चले गए हैं और कुछ लोग ये मजाक कर रहे हैं कि कैप्टन अभी भी चांद पे हैं, तो ये सब क्या हो रहा है। और यहाँ पे जैसी ही न्यूज़ आई कि क्रिस इवंस वापस आने वाले हैं तो ऑडियंस के माइंड में कई सारी पॉसिबिलिटी आ गई, क्योंकि दोस्तों पहली बात तो ये कि मल्टीवर्स भी आ गया है, तो यहाँ पे बहुत से लोगों को लग रहा है कि क्रिस इवंस की जो मूवी होगी वो ऑल्टरनेट टाइमलाइन की होगी, लेकिन दोस्तों जब तक यहाँ पे करंट टाइमलाइन की जो मूवी है उसका आंसर जब तक ऑडियंस को नहीं मिल जाता तब तक ऑडियंस ऑल्टरनेट टाइमलाइन के कैप्टन अमेरिका को देख के क्या करेगी। ऑडियंस तो अपने करंट कैप्टन अमेरिका की लाइफ जानना चाहती है ना कि उन्होंने ये दो काम कैसे किए, क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। और यहाँ पे अगर क्रिस इवंस एक्चुअली में वापस आते हैं तो यही चीज़ देखने को मिलेगी। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी क्रिस इवंस के नए कैप्टन अमेरिका मूवी से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज़ जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे यूनिक सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।